हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ और आई होप आप सभी की पढ़ाई भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आज की देखिए क्लास हमारी जो है वो UP board tenth class Sanskrit की है और UP board tenth class Sanskrit में गद्य भारती हमारा पूरा हो चुका है, पद्य भारती भी स्टार्ट हो चुका है और अभी तक उसमें हमने दो चैप्टर कर लिए हैं। आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है सूक्ति सुधा। सूक्ति का मतलब होता है सुउक्ति, सु यानी अच्छी, उक्ति यानी बातें। जो अच्छी बातें कही गई है उनके लिए कहा गया है सूक्ति। और सुधा का मतलब क्या होता है? अमृत, है ना। तो एक अच्छी बातों की अमृत भरा हुआ, अच्छी बातों के अमृत से भरा हुआ एक घड़ा है जो हम आपके सामने लेकर आए हैं। बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें हैं, बहुत सारी, जैसे सुभाषिता, सुभाषित रत्नानी में भी ये आ, कहा जाता है, सुभाषितानी में भी कहा जाता है, आ, नीति शतकम में भी कहा जाता है, या नैतिक मूल्यानी में भी कहा जाता है, है ना। तो ऐसे ही यहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी बातें शास्त्रों में से ढूंढ कर और फिर उनका संकलन किया गया है और फिर हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है, जिस पाठ का नाम दिया गया है सूक्ति सुधा। और सूक्ति सुधा में कौन कौन से श्लोक आएंगे, क्योंकि ये एक पद्यात्मक शैली में लिखी गई रचना है, इसमें श्लोक आएंगे। और जैसे एनसीईआरटी बोर्ड में देखा जाए तो श्लोक याद करने होते हैं, चार श्लोक याद कर लो, दो श्लोक आपके, दो या एक श्लोक आपके पाठ्य जो प्रश्न पत्र होता है उसमें लिखने होते हैं। लेकिन यहाँ आपके यहाँ पर जो UP board tenth class Sanskrit है उसमें शायद ही आता है, नहीं आता है। लेकिन फिर भी मैं चाहूँगी कि आप शौक से या ऐसे ही अपनी स्मरण शक्ति को अच्छा बनाने के लिए इन श्लोक इन श्लोक का जब वाचन करेंगे और उसको याद करेंगे तो देखिए अचानक मतलब अंदर से आपको एक अच्छी सी फीलिंग होगी कि मुझे ये श्लोक याद हो गया है। कभी भी आप मन में कभी भी गुनगुनाते रहिए, कभी भी गुनगुनाते रहिए इसे गेय शैली में, बहुत ही अच्छे लगते हैं ये श्लोक जब गाते हैं हम आ, या पढ़ते हैं, या कोई ऐसा वाक्यांश आ गया है, हम कोई वार्तालाप कर रहे हैं, बातचीत करते हैं और बातचीत के अंतर्गत हमें पता चलता है कि आ, कोई टॉपिक ऐसा आ गया है जिसमें ये श्लोक आ जाए तो वो पूरे गागर में सागर भरने का काम कर लेता है। मतलब ये कि आपको बहुत सारी बातें बोलनी है एक विषय के लिए, या भाषा के लिए कह दो, या फिर वाणी के लिए कह दो, या विद्वानों के लिए कह दो, या ज्ञान के लिए कह दो, या विद्या के लिए कह दो, किसी भी चीज़ के लिए कोई आपको बात कहनी है और उसमें आपको एक सटीक मतलब थोड़े से शब्दों में और बहुत सारी बातें कह देनी है, तो आप श्लोक कह दीजिए, आपका पूरा का पूरा गागर में सागर भर जाएगा। मतलब कि आपको व्याख्या करने की आवश्यकता नहीं है, आपने श्लोक कह दिया है, उसका अर्थ बता दिया तो हो गई व्याख्या, आपको ज़्यादा कुछ भी बोलने की आवश्यकता नहीं है। तो श्लोक हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, हमारे जीवन को एक नई दिशा प्रदान करते हैं और विद्वान और सज्जनों की श्रेणी में आने के लिए या उनका साथ अगर हम लेते हैं तो ये श्लोक बहुत ही मायने रखते हैं। ये हमें सिखाते हैं कि हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो आज की क्लास हमारी यहीं पर है।
सूक्ति सुधा नाम का जो चैप्टर है, सबसे पहले एज यूजुअल हम जो पढ़ करते हैं हमेशा, सबसे पहले संस्कृत पाठ की रीडिंग करेंगे, उसके बाद बारी बारी से एक एक श्लोक की सप्रसंग अन्वय के साथ में, शब्दार्थ के साथ में व्याख्या करेंगे। संदर्भ के लिए मैं कहूँगी आपसे कि पूरे चैप्टर का संदर्भ एक ही होता है। क्यों होता है एक, आप सभी को पता है, क्योंकि एक ही इंट्रोडक्शन होता है उसमें कि ये जो पद्यांश है किस बुक से, किस चैप्टर से लिया गया है, और जो प्रसंग है वो कई बार थोड़ा अलग हो जाता है, थोड़ा क्या पूरा ही अलग होता है। जो गद्यांश शैली है उसमें बहुत कम अलग होता है कि पूरे पैराग्राफ का एक ही प्रसंग दे दिया, लेकिन जो पद्यांश शैली में लिखे गए श्लोक होते हैं, पद्यात्मक शैली में लिखी गई रचना है, उसमें हर श्लोक का एक अलग प्रसंग होता है, ठीक है। और प्रसंग का अन्वय भी बहुत जरूरी होता है, क्योंकि अन्वय यानी कि आप अगर टुकड़े कर देते हैं तो आपको ट्रांसलेशन में बहुत ही आसानी हो जाती है। तो इसी के साथ आज हमारी क्लास स्टार्ट होती है, जिसका नाम है सूक्ति सुधा। ये ब्रैकेट में लिखा गया है, आपके, आपकी बुक में भी है, आप देखिएगा। सूक्ति सुधा प्रस्तुत पाठ में सूक्तियों का संग्रह किया गया है। संग्रह क्या होता है? कलेक्शन किया हुआ है, ठीक है। सूक्ति का तात्पर्य है सु प्लस उक्ति, यानी कि सुंदर कथन। क्या होता है? सुंदर कथन। जिस प्रकार सुंदर बातें बोलने एवं सुनने वाले दोनों की भलाई के लिए होती है, उसी प्रकार काव्यों में लिखी हुई सूक्तियां आनंद प्रदान करने के साथ ही जीवन में नैतिकता और सामाजिकता का सृजन कर मनुष्य को अमृतत्व की ओर बढ़ने की प्रेरणा देती है। अमृत तत्व क्या होता है कि आप अमर नहीं हो जाएंगे, ऐसा नहीं है कि आप सूक्ति नामक जो आ, सुधा है उसका पान करेंगे या सूक्तियों का वाचन करेंगे तो आप अमर हो जाएंगे, लेकिन ऐसा होता है जीवन में, अमर का मतलब ये नहीं है आपकी जो आपका जो शरीर है शाश्वत बना रहे, ऐसा नहीं है, लेकिन आपने जो यश प्राप्त करा है, आपने जो प्रसिद्धि प्राप्त करी है, आपका जो व्यवहार है अन्य मनुष्यों के प्रति, वो व्यवहार आपका अमर हो जाएगा, वो व्यवहार आपका शाश्वत हो जाएगा। हो सकता है वो व्यवहार आपको याद रहे, है ना, मतलब आपको याद रखे, लोगों के मन में याद रखे, इस तरह से ये इसे बोलते हैं अमृत तत्व। आगे चलते हैं, अब हम करते हैं सूक्तियों का पाठ। कुल हमारे नौ सूक्तियां दी गई है और नौ सूक्तियों का अलग अलग विषय है। नौ की नौ सूक्तियां अलग अलग विषय को लेकर लिखी गई है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इनको पढ़ेंगे संस्कृत में। भाषा सुमुख्या मधुरा दिव्या गिर्वाण भारती, तस्मादिक काव्यम मधुरम तस्मादपि सुभाषितम। पृथिव्यां त्रीणि रत्नानि जलमग्नं सुभाषितम, मूढ़े पाषाण खंडेषु रत्न संज्ञा विधीयते। काव्यशास्त्रे विनोदेन कालो गच्छति धीमतां, व्यसनेन च मूर्खाणां निद्रया कलहेन वा। यत्र श्लोकस्तु श्लोकतां श्लोकतां याति यत्र तिष्ठन्ति साधव, लकारो लुप्यते तत्र तिष्ठन्त्य साधव।
अप्राप्त कालम वचनम बृहस्पतिरपि ब्रुवन्। प्राप्नुवाप्त प्राप्नुयाद बुद्ध बुद्धवय ज्ञान मपमानश्च शाश्वतम। वाचम श्रद्धा समेतस्य पृच्छश्च विशेषतः। प्रोक्तम श्रद्धा विहीनस्य अप्यरण्य रुदि पोत रुदि तोपवम। वसुमती पतिना तु सरस्वती बलवता, रिपुणा न च नीयते। समा समविभाग्रहयने रि विभज्यते। विभु बधो बधु बधोरपि सेव्यते। लक्ष्मणी या याच कदु खहारीव विद्या न विद्या न याप्य अच्युत भक्तिकारिणी पुत्रो य, पुत्रो न य पंडित मंडल न अग्रणी। सा नेव सा नेव सा नेव। केयूरा न विभूषन्ति पुरुषम हार न चंद्रोज्ज्वला न स्नानम न विलेपनम न कुसुमम नालंकृताम मूर्धजा। वाणे क्या समंकलंकरोति समलंकरोति पुरुषम या संस्कृता धार्यते। क्षीयन्ते खलु भूषणानि सतम वाग भूषणम भूषणम। अब देखिए नौ सूक्तियों का हमने पढ़ लिया है। अब एक एक बारी बारी से सूक्तियों का हम सबसे पहले शब्दार्थ करेंगे, फिर प्रसंग करेंगे, फिर अन्वय करेंगे और फिर उसके बाद में हम इसका ट्रांसलेशन यानी कि सरलार्थ करेंगे। इस ये जो नौ सूक्तियां हैं, इन नौ सूक्तियों का ट्रांसलेशन करने के बाद में एक व्याख्या भी आती है, आपकी सूक्ति की व्याख्या भी आती है कि इस उक्ति का की सप्रसंग व्याख्या कीजिए, तो व्याख्या भी है। और व्याख्या जैसे पूरी पूरी सूक्ति ना लेके केवल आपने एक पंक्ति ले ली और एक पंक्ति ये वाली ले ली और फिर इसकी व्याख्या करनी है तो वो भी है। और पूरा जैसे ये केयूरा केयूरा न विभूषंती पुरुषम न पुरुषम हारा न चंद्रोज्ज्वला, यहाँ से लेके डॉट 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 लगा दिया, जैसे केयूरा लगा दिया, यहाँ पर हमारा केयूरा लिख दिया और फिर डॉट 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 लिख दिया और लास्ट में भूषणम लिख दिया, ठीक है, भूषणम। तो इसका मतलब ये होता है कि पहला पहला शब्द ले लिया और अंतिम शब्द ले लिया, इसका मतलब ये पूरा श्लोक आ गया है इसके अंदर। आप लोग भी ऐसे ही कीजिएगा कि अगर आपकी सूक्ति इस तरह से आती है चार पंक्तियों की, तो आपको क्या करना है, आपका क्वेश्चन नंबर मान लीजिए यहाँ पर नाइन है, तो आपको नाइन नंबर आंसर लिखना है, क्योंकि क्वेश्चन तो कोई लिखता नहीं है, आंसर ही लिखते हैं, लेकिन हमें ये बताना है कि हम किस सूक्ति का यहाँ पर सप्रसंग व्याख्या कर रहे हैं, अर्थ कर रहे हैं। तो आपको क्या करना है, पहला शब्द लेके डॉट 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 और ये भूषणम लिख दिया, उसके बाद में यहाँ आपका जो भी प्रसंग है, अन्वय है, जो भी है वो कर लेना है। तो ऐसे ही इसी फॉर्म में, क्योंकि बार बार हम सूक्तियाँ नहीं लिखेंगे, एक बार लिख ली है, दूसरी बार हम वापस पढ़ेंगे। एक बार हमने पढ़ ली है पूरी पूरी सूक्तियाँ, फिर दूसरी बार जब सरलार्थ करेंगे तब वापस पढ़ेंगे, फिर तीसरी बार फिर एक एक सूक्ति मतलब एक एक पंक्ति वाली सूक्ति की सप्रसंग व्याख्या फिर करेंगे। तो उसके बाद में क्या हमने लास्ट में संस्कृत अर्थ भी लिया है, क्योंकि आपकी सूक्ति का संस्कृत अर्थ भी आता है कि आपको संस्कृत में किस प्रकार से अर्थ लिखना है। तो उसके लिए हमने वो डॉट डॉट वाला फॉर्म अपनाया है, ताकि आपको पता चले, आप सीख सको कि इस डॉट डॉट का मतलब क्या है। केवल केयूरा और भूषणम शब्द का मतलब नहीं है, इसका मतलब है कि पूरी सूक्ति आपकी इसके अंतर्गत आ गई है। ठीक है, आगे चलते देखिए, अब यहां से स्टार्ट करते हैं हमारा अनुवाद, अनुवाद या फिर अर्थ। अभी देखिए इस संदर्भ को मैंने सेपरेट इसलिए लिया है क्योंकि ये संदर्भ पूरे चैप्टर को रिप्रेजेंट करेगा, पूरे चैप्टर को बताएगा। तो एक चैप्टर में एक ही संदर्भ हमारा होगा। तो सूक्ति सुधा का जो संदर्भ है वो क्या है कि प्रस्तुत सूक्ति परक पंक्ति हमारी पाठ्य पुस्तक संस्कृत के पद खंड पद्य पीयूषम के सूक्ति सुधा नामक पाठ से उद्धृत की गई है। ये लिखनी है आपको। तो देखिए ये है हमारी पहली सूक्ति। अब देखिए इस पहली सूक्ति का हम यहाँ पर सबसे पहले ये शब्दार्थ करेंगे पहले। तो दूसरी बार आ गई है हमारी पहली सूक्ति। ये हमारी कौन सी सूक्ति है? पहली सूक्ति है। अब देखिए इसका जो संदर्भ लिखना है वो जस्ट इसके बाद आएगा, क्योंकि आप जब एग्जाम में करेंगे तो ये शब्दार्थ तो लिखेंगे नहीं, ये तो मैंने आपकी सुविधा के लिए दिया गया है। ठीक है, ये शब्दार्थ तो आपके लिखे नहीं जाएंगे, लेकिन संदर्भ लिखा जाएगा, फिर प्रसंग लिखा जाएगा, फिर अन्वय। तो आप संदर्भ और प्रसंग तो पहले संदर्भ और फिर प्रसंग लिखेंगे, लेकिन अन्वय को आप चाहो तो संदर्भ के पहले भी लिख सकते हो, संदर्भ के बाद भी लिख सकते हो। अन्वय आपकी इच्छा है तो आप व्याख्या के बाद भी लिख सकते हो। ठीक है, ऐसा जरूरी नहीं है कि अन्वय आपको पहले ही लिखना है, बस अन्वय लिखना है, वो आप कहीं भी लिख सकते हो। तो हम क्या करेंगे, पहले इसको पढ़ेंगे और ये सारे शब्दार्थ करेंगे। ठीक है, भाषा सु, भाषा सु क्या है ये भाषा सु? ये बहुवचन आ गया है, सप्तमी विभक्ति बहुवचन, यानी कि भाषाओं में, भाषाओं में मुख्य मधुरा दिव्या, मुख्य मधुर और दिव्य गिरवाण भारती। गिरवाण भारती का मतलब क्या था है? देववाणी। और देववाणी किसे कहा गया है? संस्कृत को कहा गया है देववाणी। तस्माद्दि, क्या बोला है? तस्माद्दि, तस्मात् यानी उससे, उससे, काव्यम मधुरम, काव्य और मधुर, तस्मादपि, तपि अपि यानी भी, और उससे भी, सुभाषितम, सुभाषितम यानी कि सुंदर वचन, सुंदर वचन। तो देखिए ये आपके शब्दार्थ हो गए हैं। अब करते हैं हम इसका अन्वय। ठीक है, अब यहाँ पहले अन्वय आ गया है कि भाषासु गिर्वाण भारती मुख्य मधुरा दिव्या च अस्ति, तस्मात् ही काव्यम मधुरम अस्ति, तस्मात् अपि सुभाषितम मधुरम अस्ति।
अब देखते हैं हम इसका यहाँ पर अर्थ कि भाषा सु मुख्या, कि भाषाओं में कौन सी विश्व की जितनी भी भाषा है उन भाषाओं में सबसे मुख्य, मधुर और दिव्य कौन सी भाषा है? गीर्वाण भारती। गीर्वाण भारती यानी कि कौन सी? संस्कृत भाषा, जो देववाणी संस्कृत है। तस्मादिक काव्यम मधुरम, और उसका ही उसका ही काव्य मधुर है और काव्य मधुर है। तस्मादपि सुभाषितम, और वह भी बहुत ही सुंदर है। कैसी है? सुंदर है, मधुर है। आगे देखिए, ये अन्वय हो गया है हमारा। अब करते हैं हम इसका प्रसंग और इसकी व्याख्या कि इस सूक्ति में संस्कृत भाषा के महत्व को बताया है। किसके महत्व को बताया है? संस्कृत भाषा के महत्व को। कि विश्व की समस्त भाषाओं में संस्कृत भाषा को गीर्वाण भारती यानी कि देवताओं की भाषा बताया गया है और यह भाषा शब्द रचना की दृष्टि से दिव्य, भाषाओं की दृष्टि से मधुर, विश्व की भाषाओं में प्रमुख है। इस भाषा में उत्तम काव्य, सरस नाटक, चंपू पाए जाते हैं और इस भाषा में धर्म, दर्शन, इतिहास, चिकित्सा आदि सभी विषयों पर प्रचुर सामग्री उपलब्ध है और इतनी संपूर्ण भाषा विश्व में कोई और नहीं है। ये व्याख्या है क्योंकि बड़ा चढ़ाकर कही गई है, ठीक है। आगे देखिए, दूसरी जो, दूसरी जो सूक्ति आती है वो है ये है कि पृथ्वीम त्रीनी, त्रीनी का मतलब तीन, रत्नानी रत्न, जलमग्न जल, जलम अन्न और अन्न, सुभाषितम अच्छी वाणी, अच्छी वाणी, ठीक है, त्रीनी रत्नानी जल अन्न सुभाषितम। मूढ़ पाषाण, मूढ़ का मतलब मूर्ख, पाषाण पत्थर, खंडेशु टुकड़ों को, टुकड़ों को, रत्न संज्ञा रत्न विधीयते जानते हैं। अब देखिए क्या कहा है कि पृथ्वीयम, पृथ्वीयम का मतलब होता है धरती पर, धरती पर, है ना, कि धरती पर तीन ही रत्न हैं। पृथ्वीयम तीनी त्रीनी रत्नानि जलम अन्न सुभाषितम, के तीन ही रत्न हैं, जल, अन्न और अच्छी बातें, कि तीन ही रत्न हैं। अगर जल नहीं है तो मनुष्य जीवित नहीं रह सकता है, अन्न नहीं है तो तब भी मनुष्य जीवित नहीं रह सकता है, और सुभाषितम और एक अच्छी वाणी भी रत्नों के अंतर्गत सम्मिलित की गई है कि पृथ्वी पर तीन ही रत्नों की विद्यमानता बताई गई है, जल, अन्न और सुभाषितम। बाकी ये जो रत्न है, हीरे जवाहरात है, क्या वास्तविक तौर पर मनुष्य के काम आते हैं? कभी काम नहीं आते, है ना। तो देखिए क्या कहा है कि धरती पर, पृथ्वी पर तीन रत्नों का होना, जल, अन्न और अच्छी वाणी, इन्हें ही रत्न कहा गया है कि मूढ़ पाषाण के जो मूर्ख लोग होते हैं, वो पत्थर के टुकड़ों को ही, पाषाण खंडेशु पत्थर के टुकड़ों को ही रत्न संज्ञा विधेयते, रत्न जान लेते हैं। पत्थर के टुकड़ों को ही वे रत्न मान लेते हैं कि वे ये नहीं समझ सकते हैं, वे नहीं समझ पाते हैं कि पृथ्वी पर तीन ही रत्न हैं, जल, अन्न और अच्छी बातें। इन्हीं के द्वारा आप अपना जीवन सार्थक कर सकते हो। ये जो पत्थर के टुकड़े हैं, ये जो हीरे जवाहरात हैं, इनसे आप अपना जीवन सार्थक नहीं कर सकते हो। ठीक है, ये हो गए आपके क्या सारे शब्दार्थ। आगे चलते हैं, ये हमारा प्रसंग कि प्रस्तुत श्लोक में जल, अन्न और सुंदर वचन को ही वास्तविक रत्न बताया गया है। अब अन्वय देखिए, पृथिव्याम जलम अन्नम सुभाषितम इति त्रीणि रत्नानि सन्ति, मूढ़ पाषाण खंडेशु रत्न संज्ञा विधेयते। बहुत ही आसान है, बहुत सरल तरीके से बताया है कि पृथ्वी पर जल, अन्न और सुंदर यानी उपदेश परक वचन ये तीन रत्न अर्थात श्रेष्ठ पदार्थ है। मूर्ख लोगों ने पत्थर के टुकड़ों को रत्न का नाम दे दिया है। यहाँ तक तो अर्थ हो गया, अब व्याख्या हो गई कि तात्पर्य यह है कि जल, अन्न और मधुर वचनों का प्रभाव समस्त संसार के कल्याण के लिए होता है, जबकि रत्न जिनके जिनके पास होते हैं केवल उन्हीं का कल्याण करते हैं। अतः जल, अन्न और मधुर वचन ही वास्तविक रत्न होते हैं। जल लोगों को भी पिलाया जाता है, हमें पीते हैं, अन्न हम भी खाते हैं। अगर किसान अन्न उगाता है तो स्वयं खुद के लिए तो उगाता नहीं है, पूरे संसार के लिए उगाता है, जिस जिसको उपलब्ध हो सके। और ये जो अच्छी बातें केवल हमें ही पोषण प्रदान नहीं करती है, दूसरों को भी पोषण प्रदान करती है। आगे चलते हैं बच्चों, सूक्ति नंबर तीन, काव्य शास्त्र विनोदेन। विनोदेन का मतलब होता है आनंद लेना, आनंद लेना, विनोदेन यानी कि विनोद करना। काव्य शास्त्र, काव्य और शास्त्रों का, काव्य शास्त्रों का, कालो समय, गच्छति जाता है, धीमताम बुद्धिमानों का, बुद्धिमानों या फिर विद्वानों का या फिर सज्जनों का। ठीक है, आप बुद्धिमान, जो बुद्धिमान व्यक्ति होता है वही तो जानेगा है ना कि समय की महत्ता क्या है। तो यहाँ पर हम बुद्धिमान भी बोल सकते हैं, विद्वान भी बोल सकते हैं और सज्जन भी बोल सकते हैं। ठीक है ना, कि व्यसनीन क्या है ये व्यसनीन, व्यसनीन का मतलब होता है निरर्थक कार्य, निरर्थक, निरर्थक ना करके हम कह सकते हैं निंदा करने में, निंदा करने में, च और मूर्खानाम मूर्खों का, निद्राया सोने में, कलहिन लड़ाई में, वाह या, ठीक है। अब देखिए क्या है, बहुत अच्छी बात बताई है, बहुत ही अच्छी सूक्ति है कि काव्य शास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमतान, कि जो सज्जन लोग होते हैं, जो बुद्धिमान लोग होते हैं, जो विद्वान लोग होते हैं, उनका जो समय है, उनका जो समय है, अगर उनके पास समय मिला है तो काव्य शास्त्र करने में अपना समय गंवाते हैं। वो गंवा गंवाना नहीं कहते कि सज्जनों का जो समय है वो काव्य शास्त्र करने में जाता है। सज्जनों, विद्वानों और बुद्धिमानों का समय है काव्य शास्त्र यानी कि शास्त्रों का ज्ञान ग्रहण करने में, काव्य का ज्ञान ग्रहण करने में, अच्छी शिक्षा लेने में, मधुर वचन बोलने में, काव्य शास्त्र विनोदन, काव्य शास्त्र के विनोदन में उनका समय जाता है। लेकिन लेकिन जो मूर्ख लोग होते हैं, मूर्खाणाम मूर्ख लोग होते हैं, उनका समय निंदा करने में और सोने में या लड़ाई करने में जाता है। तो उनका समय किसमें जाएगा? या तो दूसरों की बुराई कर ली, भाई उनके पास समय है, बैठ गए, मंडली बना ली और बहुत सारे लोगों की बुराई कर ली और उनका हो गया समय पूरा व्यतीत हो गया। या फिर खाली समय शैतान का होता है कि खाली दिमाग शैतान का होता है। अब खाली दिमाग है यानी कि उनके पास कोई काम नहीं है तो वो लड़ाई करने जाएंगे, इधर उधर घर में लड़ाई करेंगे, उससे झगड़ा करेंगे, उससे झगड़ा करेंगे, मतलब कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं। या फिर पूरे दिन आलस के कारण सोते रहेंगे। तो जो मूर्ख लोग होते हैं वो अपना समय इसी तरह से बर्बाद कर देते हैं। लेकिन जो सज्जन और विद्वान लोग होते हैं, जो बुद्धिमान लोग होते हैं, वो अपना समय काव्य शास्त्र के अध्ययन में लगाते हैं। ठीक है, ये हो गए हमारे शब्दार्थ। अब करते हैं इसका प्रसंग के प्रस्तुत श्लोक में मूर्खों और बुद्धिमानों के समय बिताने के साधन में अंतर बताया गया है। अन्वय है कि धीमताम काल काव्य शास्त्र विनोदेन गच्छति और मूर्खाणाम काल च व्यसने निद्राया कलहेन वा गच्छति। ठीक है, व्याख्या है कि बुद्धिमानों का समय काव्य शास्त्रों के अध्ययन द्वारा मनोरंजन या आनंद प्राप्त करने में, पठन पाठन में व्यतीत होता है। ठीक है, कि काव्य शास्त्र का अध्ययन करने में और उनके द्वारा जो प्राप्त मनोरंजन होता है उनके द्वारा या उनको पढ़ने लिखने में उनका समय व्यतीत होता है। लेकिन जो मूर्खों का समय है, मूर्खों का समय निंदित कार्यों को करने में, सोने में अथवा झगड़ा झगड़ने में व्यतीत होता है। बहुत ही सरल था और हमारे जीवन में धारण करने वाली सूक्ति है ये। आप देख लीजिए बच्चों कि अगर आप इन सूक्तियों को अपने जीवन में धारण करते हो तो सफलता की जो सीढ़ी है वो आप जरूर छू सकोगे। ठीक है, आगे देखते हैं श्लोक नंबर चार। श्लोकस्तु श्लोकताम, क्या कहा है कि श्लोकस्तु, श्लोकस्तु का मतलब होता है यश को, श्लोकताम याति और यश प्राप्त करता है, यश को प्राप्त करता है। यत्र जहां, तिष्ठन्ति बैठते हैं, साधव सज्जन। लकारो लुप्यते, लकारो लुप्यते का मतलब होता है श्लोक का ल ल लुप्यते लोप हो जाता है, लोप होता है। यत्र जहां, यत्र यानी जहां, तत्र वहां, तिष्ठन्त्य साधव सज्जन बैठते हैं। देखिए लोकस्तु यश तो लोकताम याति कीर्ति की प्राप्ति करता है, यत्र जहां तिष्ठन्ति रहते हैं, साधव सज्जन पुरुष लकारो लुप्यते श्लोक का ल वर्ण लुप्त हो जाता है, अर्थात श्लोक का शोक बन जाता है, तत्र वहां असाधव, असाधव की जगह आएगा दुर्जन, दुर्जन, असाधव दुर्जन पुरुष। ठीक है, अब देखिए क्या कहा है कि जहां पर, कि जहां सज्जन बैठते हैं, कि जहां पर सज्जन लोग रहते हैं, सज्जन लोग कौन? जो बुद्धिमान लोग होते हैं या फिर जो विद्वान लोग होते हैं। आप ऐसे नहीं, आप ऐसे देख लीजिए, आप स्कूल में और स्कूल में दो तरह के ग्रुप चलते हैं, ग्रुप चलते हैं ना आजकल मॉडर्न जमाना है और आधुनिक युग में कई स्कूलों में ऐसे ग्रुप बनाए जाते हैं। एक ग्रुप अच्छे बच्चों का होता है और एक ग्रुप ऐसे ही दंगे फसाद करने वाले बच्चों का होता है। ठीक है, तो आप किस ग्रुप में जाना पसंद करेंगे कि जहां पर सज्जन लोग रहते हैं, जो अच्छे बच्चों का ग्रुप है, अगर जहां पर सज्जन लोग रहते हैं या अच्छे बच्चे रहते हैं, वहां अगर आप उनके साथ बैठते हो तो आप यश को प्राप्त करते हो। किसको प्राप्त करते हो? यश को प्राप्त करते हो। यानी कि श्लोक है, श्लोक का मतलब अच्छी बातें हैं और अच्छे विचारों को धारण करते हो। और यदि लकारो लुप्यते यत्र तत्र तिष्ठन्ते असाधव, और जहाँ दुर्जन लोग बैठते हैं, जहाँ दुर्जन लोग रहते हैं या बैठते हैं, जो गलत आ, मतलब गलत संगति के बच्चों का जो ग्रुप होता है, उस ग्रुप में अगर आप चले गए हो तो उस ग्रुप में जाने के बाद में आपके अंदर जो भी अच्छे विचार थे वो सारे के सारे गायब हो जाते हैं, छुप जाते हैं, लुप्त हो जाते हैं और श्लोक की जगह ल हट जाता है और शोक रह जाता है। ठीक है, तो देखिए क्या बताया है इसमें कि प्रस्तुत श्लोक में सज्जनों और दुर्जनों की संगति का प्रभाव दर्शाया गया है कि यत्र साधव तिष्ठन्ति श्लोक तु श्लोकताम याति, यत्र असाधव तिष्ठन्ति तत्र लकारो लुप्यते अर्थात श्लोक शोकताम याति। अर्थ बताया है कि जहाँ सज्जन रहते हैं वहां श्लोक यानी संस्कृत का छंद कीर्ति की प्राप्ति करता है।
और जहाँ दुर्जन रहते हैं वहाँ श्लोक लु लुप्त हो जाता है, अर्थात श्लोक शोक की प्राप्ति करता है। तात्पर्य यह है कि अच्छी बातों और उपदेशों और सूक्तियों का प्रभाव सज्जनों पर ही पड़ता है, दुष्टों पर तो उसका विपरीत प्रभाव पड़ता है। अगर अच्छी बातें हैं और दुष्ट व्यक्ति है तो उसके ऊपर उसका कोई प्रभाव पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि वो उसे समझेगा ही नहीं। जब समझ में ही नहीं आएगा तो उसको धारण कैसे करेगा? तो श्लोक को वो शोक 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 करेगा। श्लोक का जो वास्तविक अर्थ है वो तो वो कहीं भूल जाएगा, उसका पता ही नहीं चलेगा उसने कहाँ धारण करा है। और शोक शोक शोक, उसके मन में शोक ही रहेगा और उसके अंदर बुरे ही विचार उत्पन्न हो जाएंगे। यह भी कहा जा सकता है कि सज्जनों की उपस्थिति वातावरण तो आ, को आनंद युक्त कर देती है और दुर्जनों की उपस्थिति दुखपूर्ण बना देती है। अगर सज्जन लोग आए हैं, अच्छे लोग आपके घर पर आए हैं या आपके जीवन में आए हैं या आपकी क्लास में आए हैं या आपके आसपास आए हैं, तो वो आपके जीवन में यश प्राप्त, यश प्रदान करेंगे या आपके जीवन में खुशियां लाएंगे या सुख प्रदान करेंगे, ठीक है। और यही उसके विपरीत अगर दुर्जन लोगों का आपका साथ हो जाता है तो आपका जो भरा तरा घर है ना, या खुशियों से संपन्न जो घर है, वो कब दुख में परिवर्तित हो जाता है आपको खुद को ही पता नहीं चलेगा। इसलिए दुर्जनों की संगति से बचना चाहिए और सज्जनों की संगति को करना चाहिए। आगे चलते हैं बच्चा, हमारे यहाँ पर पांचवा जो श्लोक है वो क्या है? अप्राप्त कालम वचनम बृहस्पति रपि ब्रुवन। अप्राप्त कालम, अप्राप्त कालम का मतलब होता है समय के विपरीत, समय के विपरीत। वचनम, वचनम यानी बात। बृहस्पति, बृहस्पति कौन होते हैं? गुरु देवता, गुरु देवता, ठीक है। ब्रुवन, ब्रुवन का मतलब हुआ है बोलता हुआ। प्राप्नुयात, प्राप्नुयात का मतलब होता है प्राप्त करता है, प्राप्त करता है। बुद्धाव अवज्ञा, बुद्धा अवज्ञान म मपमानंच। अब बुद्धावज्ञानम का मतलब होता है बुद्ध अवज्ञानम, बुद्धा अवज्ञानम, तो यहाँ हो गया बुद्धि, बुद्धा क्या हो गया? बुद्धि, बुद्धि की अवज्ञा करना यानी कि उपेक्षा करना, उसकी तरफ ध्यान नहीं देना, ठीक है। शाश्वतम, शाश्वतम का मतलब होता है निरंतर। अब देखिए हम इसका ये सारे शब्दार्थ कर लेते हैं कि अप्राप्त कालम समय के प्रतिकूल या विपरीत, वचन बात, बृहस्पति देवताओं के गुरु, बृहस्पति अर्थात अत्यधिक ज्ञान वाले व्यक्ति, अपि यानी भी, ब्रुवन, ब्रुवन यानी कि बोलता हुआ, प्राप्नुतान यूयात प्राप्त करता हुआ, बुद्धिवज्ञानम बुद्धि की उपेक्षा या बुद्धि की अवज्ञा अवमानना, शाश्वत निरंतर। अब देखिए क्या बात बताई गई है, बहुत ही अच्छी बात बताई गई है श्लोक में। देखिए यहाँ स्टार्ट करते हैं।
कि समय के विपरीत अप्राप्त कालम, अप्राप्त कालम क्या है? समय के विपरीत वचन, वचन को बोलकर यानी कि बात को, बृहस्पति रपि ब्रुवन के रपि यानी भी, कि समय के विपरीत बात को बोलकर जो बृहस्पति है, जो देवताओं के गुरु है, वो भी किसको अपमान की, अपमान को प्राप्त करते हैं। कि अगर कोई बुद्धिमानी है, देखिए यहाँ पर एक बहुत अच्छी तरह से मैं आपको बताती हूँ एक एग्जाम्पल लेके कि कोई बुद्धिमानी व्यक्ति है, अब बुद्धिमान व्यक्ति से हम क्या आशा करेंगे कि वो समय के अनुकूल बोलेगा, कि जो बात जिस समय कहनी चाहिए वह उसी समय कहेगा, ठीक है, यही हम आशा करेंगे। लेकिन यदि कभी ऐसा हो जाए कि जो बात उसको कहनी थी और वो ना कह के कोई और ही बात कह रहा है, तो कभी-कभी ऐसा लगता है कि आश्चर्य होता है कि इस व्यक्ति ने ऐसी बात कैसे कह दी, तो उसका अपमान हो जाता है। तो समय के विपरीत अगर कोई बात बृहस्पति जैसे ज्ञानवान भी करते हैं तो वो भी अपमान को प्राप्त करते हैं, यानी कि उन्हें भी अपमान प्राप्त होता है। कि समय के अनुकूल अगर बात कहते हैं तो सम्मान प्राप्त होगा, और समय के विपरीत भले ही सर्वज्ञानी व्यक्ति भी आकर कहता है और उल्टी बात कह देता है, जो बात कहनी चाहिए वो नहीं कहकर और उल्टी बात कह देता है, तो वो भी अपमान का भागी हो जाता है। कि प्राप्नुयात बुद्धवज्ञानम अवज्ञानश्च शाश्वत, के निरंतर, तो निरंतर वो बुद्धि की अपेक्षा, इसका मतलब यह है कि वह निरंतर बुद्धि की अपेक्षा कर रहा है और निरंतर मतलब सदा वो बुद्धि का अपमान कर रहा है। तो इस तरह से ये बात कही जाती है कि हमें सदैव मतलब समय के अनुकूल ही बात कहनी चाहिए, समय के विपरीत बात नहीं कहनी चाहिए। आगे देखिए प्रसंग है कि प्रस्तुत श्लोक में समय के प्रतिकूल बात न कहने की शिक्षा दी गई है कि अप्राप्त कालम वचनम ब्रुवन बृहस्पति अपि बुद्धव ज्ञानम शाश्वत अपमानम च प्राप्य प्राप्नुयात, कि समय के विपरीत बात को कहते हुए देवताओं के गुरु बृहस्पति भी बुद्धि की अवज्ञा अथा और सदा रहने वाले अपमान को प्राप्त करते हैं। तात्पर्य यह है कि प्रत्येक व्यक्ति को समय के अनुकूल ही बात कहनी चाहिए। आगे देखते हैं श्लोक नंबर छह। वाचम श्रद्धा समेतस्य प्रच्छतश्च विशेषतः प्रोक्तम श्रद्धा विहीनतस्य अप्यरण्य रुदितोपममम। कि वाच्यम का मतलब होता है कहने योग्य, कहने योग्य। श्रद्धा समेतस्य, श्रद्धा से युक्त, श्रद्धा से युक्त, पृच्छत पूछने का, पूछने का, प्रोक्तम कहा हुआ, कहा हुआ, श्रद्धा विहीन, विहीनस्य श्रद्धा से रहित के लिए, श्रद्धा से विहीन या रहित के लिए, अरण्य रुदितोमपम यानी अरण्य रोदन के समान, अरण्य रोदन के समान। अब देखिए यहाँ पर बहुत अच्छी बात कही है। आ, क्या कहा है कि वाच्यम श्रद्धा समेतस्य, कि जो श्रद्धालु लोग होते हैं, श्रद्धा से युक्त किसे कहा गया है? श्रद्धालु को। कि जो श्रद्धालु लोग होते हैं, श्रद्धालु लोगों के द्वारा कहे गए वचन ही सार्थक होते हैं और सुनने योग्य होते हैं। ठीक है, कि जो जिन व्यक्तियों को माना जाता है, विशेष महत्व दिया जाता है और विशेष महत्व देने के बाद में उन लोगों की बातों को भी महत्व दिया जाता है। उन्होंने कोई बात कह दी है, जैसे कोई मुख्य समाज में बहुत प्रतिष्ठित व्यक्ति है और प्रतिष्ठित व्यक्ति जो बात कहते हैं लोग बहुत ही ध्यान से, ध्यानपूर्वक उन्हें सुनते हैं, ठीक है। और इसके विपरीत अगर कोई ऐसा ही कोई चलता फिरता व्यक्ति है और जिसका समाज में कोई रोल नहीं है, समाज में उसका उठना बैठना नहीं है और वो ऐसे कोई भी कथन कह रहा है तो उसकी तरफ किसी का ध्यान जाएगा? बिल्कुल नहीं जाएगा। अगर वो कोई खास बात कह रहा है ना तब भी नहीं जाएगा। तो इसमें क्या कहा गया है कि वाच्यम श्रद्धा समेतस्य प्रच्छत विशेषतः, कि जो कहने योग्य बात है वह अगर श्रद्धालु व्यक्ति कहता है तो उससे सौ बार पूछा भी जाता है, विशेष तौर पर उसकी बातों को पूछा जाता है और उससे राय मांगी जाती है। प्रोक्तम श्रद्धा विहीनतस्य, और जो श्रद्धा विहीन व्यक्ति है, जो श्रद्धालु नहीं है, अश्रद्धा व्यक्ति है, अश्रद्धालु व्यक्ति है, अगर उसने कोई बात कही है कही है तो अरण्य रोदन के समान, कि जैसे जंगल में रोना व्यर्थ होता है क्योंकि कोई नहीं सुनता है, उसी प्रकार से जो अश्रद्धालु व्यक्ति है वो समाज में पूरे भरे समाज के बीच में अगर कोई बात कहता है तो उसकी बात का कोई रोल नहीं होता है, वो बात निरर्थक होती है, उसका कोई अर्थ नहीं निकलता है। इसलिए जो भी कार्य करे आप श्रद्धापूर्वक करें, और श्रद्धापूर्वक करें यानी कि जनहित में करें, और जनहित में अगर कोई कार्य कर रहे हो इसका मतलब मनुष्य के साथ आपकी श्रद्धा बनी हुई है, आपका प्रेम भाव बना हुआ है, तो ही मनुष्य आपकी अन्य जो मनुष्य है, समाज के अन्य लोग हैं, वो आपकी बात सुनेंगे, अन्यथा आपकी सो जितनी भी बात कही गई है वो अरण्य रोदन यानी कि जंगल में रोने के समान निरर्थक हो सकती है। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पर इसका प्रसंग कि प्रस्तुत श्लोक में श्रद्धा के महत्व का प्रतिपादन किया गया है। श्रद्धा समेतस्य विशेषतः पृच्छत च वाच्यम श्रद्धा विहीनस्य प्रोक्तम अपि अरण्य रुदिनोमपम अस्ति। कि श्रद्धा से युक्त अर्थात श्रद्धालु व्यक्ति की और विशेष रूप से पूछने वाले की बात कहने योग्य होती है। श्रद्धा से रहित अर्थात अश्रद्धालु व्यक्ति का कहा हुआ भी अरण्य रोदन अर्थात जंगल में रोने के समान निरर्थक है। तात्पर्य यह है कि ऐसे ही व्यक्ति या विशेषों को ज्ञान देना चाहिए जो श्रद्धालु होने के साथ साथ जिज्ञासु भी हो। ठीक है, आगे देखते हैं हमारे यहाँ पर सातवीं, सातवें नंबर की का श्लोक है, ये सातवां श्लोक है हमारा, ठीक है। अब देखिए हमारी सातवीं सूक्ति क्या है कि वसुमती पतिना तु सर, नु सरस्वती बलवता रिपुना न च नियते संविभागर ग्रहणे न विभज्यते विब विबुध बोध बुधे रपि सेव्यते। अब देखिए ये जो सूक्ति है उसका एक और रूप संस्कृत साहित्य में लिखा गया है। इस सूक्ति का पूरा अर्थ उसमें आता है, पूरा का पूरा अर्थ आता है, कुछ भी नहीं छुपता है, लेकिन बस अलग शब्दों को ले लिया गया है। इसमें लिखा है वसुमती पतिनानु सरस्वती बलवता रिपुना न च नियते, और उसमें लिखा है न चोर हार्य न राज हार्य न भ्रातृभार्य न भारकारी व्यय करते वरदरते एवं नित्य विद्याधनम सर्वधनम प्रधानम। तो विद्याधन की सर्वश्रेष्ठता के बारे में उसमें बताया है कि सभी धनों में प्रधान है, और वो क्यों प्रधान है उसका कारण बताया है। और यहाँ पर विद्वानों के द्वारा जो सर्वश्रेष्ठ विद्वानों के द्वारा जो सेवित है, जो पूजी जाती है विद्या, उसके बारे में बताया है। तो क्या है वसुमती पतिना नु सरस्वती। वसुमती पतिना का मतलब होता है राजाओं के द्वारा, राजाओं के द्वारा, ठीक है। सरस्वती यानी विद्या, नु यानी नहीं, बलवता यानी कि बलवान, रिपुणा शत्रुओं, रिपुणाम का मतलब होता है शत्रुओं के द्वारा, के द्वारा, न च और, न यानी नहीं, नियते, नियते का मतलब होता है ले जाई, समविभाग हरणरे, समविभाग का मतलब होता है समान भाग में, समान भाग में, विभज्यते बांटना, विबुध बोध बुधे रपि अपि यानी भी, सेव्यते सेवित है, सेवित है कौन? उच्च से उच्च। विद्वानों के द्वारा, विद्वानों के द्वारा। अब देखिए क्या कहा है कि जो विद्या है, विद्या धन के लिए बोला है, जो विद्या है सरस्वती जिसका नाम है, जिसका नाम सरस्वती है, विद्या है, शारदा है, शिक्षा है, अलग-अलग रूप है कि विद्या है वसुमती पतिनानु सरस्वती के राजाओं के द्वारा न तो इसको ली जा सकती है, ठीक है, राजाओं के द्वारा न तो राजाओं के द्वारा बलवता रिपुणा न चनीयते, और न तो राजा के द्वारा और न और न बलवान शत्रु के द्वारा ले जाई जा सकती है। कि ये जो विद्या है वो राजाओं के द्वारा और न ही बलवान शत्रु के द्वारा ले जाई जा सकती है। संविभागर न हरे विभज्यते, और समान हिस्सा लेने वाले भाई, यहाँ आ जाएगा भाई बहन के समान हिस्सा लेने वाले भाई बहनों में इसको विभाजित भी नहीं किया जा सकता, इसको विभाजित भी नहीं किया जा सकता। विबुध बोध बुधेरपि सेवते, और उच्च से उच्च विद्वानों के द्वारा भी सेवित है ये, उच्च से उच्च विद्वानों के द्वारा भी ये सेवित है। कौन? विद्या। ना तो राजाओं के द्वारा और न बलवान शत्रु के द्वारा ले जाई जा सकती है, और न समान भाग वाले, समान हिस्सा लेने वाले, समान भाग वाले भाई बहनों में ये बांटी जा सकती है। और ये उच्च से उच्च यानी कि ऊंचे से ऊंचे विद्वान, जो भी विद्वान है उनके द्वारा ये पूजी जाती है, उनके द्वारा सेवित है ये। ठीक है, ये हमारे सारे शब्दार्थ हो गए हैं। अब करते हैं इसका हम प्रसंग। ये भी शब्दार्थ है बच्चों कि प्रस्तुत श्लोक में विद्या को अमूल्य धन बताया है। अन्वय है कि सरस्वती वसुपति न बलवना रिपुना च न, न च निय, च न नियते संविभाग हरे न विभज्यते विबुध बोध बुधे अपि सेवते। कि विद्या राजा के द्वारा और बलवान शत्रु के द्वारा नहीं ले जाई जा सकती और यह समान हिस्सा लेने वाले भाइयों के द्वारा भी बांटी नहीं जाती तथा देवताओं के ज्ञान के समान ज्ञान वाले विद्वानों के द्वारा भी सेवित होती है। तात्पर्य यह है कि विद्या को न तो राजा ले सकता है और न बलवान शत्रु, इसे भाई बंधु भी नहीं बांटते, अपितु यह तो ज्ञानी विद्वानों के द्वारा भी सेवित है। ठीक है, आगे चलते हैं हमारी आठवीं सूक्ति। ये है नंबर आठ की सूक्ति कि लक्ष्मीर न, यहाँ आ जाएगा लक्ष्मीर न या याचकटु खहारिणी विद्या नया अप्यच्युत विभक्तकारिणी पुत्रो न य पंडित मंडलाग्रणी सा नेव सा नेव सा नेव सा नेव। या का मतलब क्या हो गया? जो, और लक्ष्मी याच दुख हारिणी, लक्ष्मी जो लक्ष्मी, ये हो गया लक्ष्मी, और याच दुख हारिणी याचकों के दुख दूर करने वाली, याचकों यानी कि मांगने, याचक क्या हो गया? याचक लिखेंगे है ना, सीधा याचक का दुख दूर करने वाली। विद्या, विद्या नया अप्यच्युत विभक्तकारिणी, नया अप्यच्युत, नया अप्यच्युत, अप्य अच्युत कौन होता है? विष्णु के लिए कहा गया है या कृष्ण के लिए, ठीक है, कृष्ण की अच्युत भक्तिकारिणी और भक्ति उत्पन्न करने वाली, भक्ति उत्पन्न करने वाली।
विष्णु की भक्ति उत्पन्न करने वाली। पुत्रो न यह पंडित मंडल अग्रणी। क्या कहा है? पंडित मंडल अग्रणी का मतलब होता है पंडितों के समूह में, पंडितों के समूह में आगे रहने वाली, आगे रहने वाली। सानेव वह नहीं है, सानेव सानेव। अब देखिए क्या कहा है। अब ये जो सानेव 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 वाच ये जो कहा है, ये सानेव सानेव ये तीन बार कहा है, तो तीन बातें बताई है। सबसे पहले लक्ष्य के, लक्ष्मी के लिए कहा बताई गई है, उसके बाद में विष्णु के लिए बताई गई है, उसके बाद में वह पुत्र के लिए बताई गई। तो तीनों के लिए वह कहा है कि सनेव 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 कि लक्ष्मी या याचक दुखहारिणी, कि लक्ष्मी वही है जो याचक का दुख हरने वाली हो, कि जो मांगने वाला आया है हमने उसको, जो उसने मांगा है हमने उसको दे दिया है, तो वह लक्ष्मी सार्थक है, अन्यथा वह लक्ष्मी नहीं है। कि जो लक्ष्मी याचकों के दुख को दूर करने वाली हो, दुखियों के दुख को दूर करने वाली हो, उनकी भूख को मिटाने वाली हो, वही लक्ष्मी सार्थक है, अन्यथा लक्ष्मी सार्थक नहीं है। विद्या नया अप्यच्युत भक्ति कारिणी, और विद्या वही है जो अच्युत, अच्युत कौन? भगवान कृष्ण या भगवान विष्णु, भगवान विष्णु की भक्ति को उत्पन्न करने वाली हो, वही विद्या सार्थक है। अगर वह भक्ति को उत्पन्न नहीं करती है तो वह विद्या सार्थक नहीं है। जैसे जो, जो लक्ष्मी किसी याचक की मांग को पूरा नहीं करती है तो वो लक्ष्मी नहीं है, वो लक्ष्मी है ही नहीं। और जो, जो विद्या विष्णु की भक्ति को उत्पन्न नहीं करती है तो वो विद्या नहीं है। तो विष्णु की भक्ति को उत्पन्न करने वाली ही विद्या है, अन्यथा वह विद्या नहीं है। पुत्रो या न यो, य यानी कि जो और न यानी कि नहीं। पुत्र भी वह नहीं है जो पंडित मन अलंक मंडल अग्रणी, जो पंडितों के समूह में आगे रहने वाला हो, ठीक है, पंडितों के समूह में जो आगे रहने वाला हो वही पुत्र है, अन्यथा वह पुत्र नहीं है। जो पंडितों के समूह में आगे नहीं रहता है, विद्वानों के समूह में आगे नहीं रहता है, वह पुत्र नहीं है। तो ये क्या कहा है कि सानेव सानेव सानेव, कि अगर लक्ष्मी याचक के दुख को दूर करने वाली नहीं है तो वह लक्ष्मी नहीं है। अगर विद्या विष्णु की भक्ति को उत्पन्न करने वाली नहीं है तो वह विद्या नहीं है। और जो पुत्र पंडितों की मंडली में आगे रहने वाला नहीं है तो वह पुत्र भी नहीं है। इसलिए क्या बताया है कि विद्या है तो वह सार्थक होनी चाहिए, अन्यथा वह सार्थक नहीं है। ठीक है, ये हो गए हमारे शब्दार्थ। अब देखते हैं यहाँ प्रसंग कि प्रस्तुत सूक्ति में वास्तविक वास्तविक लक्ष्मी, विद्या और पुत्र के विषय में बताया गया है कि यह लक्ष्मी याचक दुखहारिणी न अस्ति सा लक्ष्मी नेव अस्ति सा विद, या विद्या अपि अच्युत भक्तिकारिणी न अस्ति, सा विद्या नैव अस्ति। या पुत्र पंडित मंडल अग्रणी न अस्ति, स पुत्र एव न अस्ति, नैव अस्ति, नहीं है, नहीं है। अब देखिए व्याख्या कि जो लक्ष्मी याचकों अथवा मांगने वालों के दुखों को दूर करने वाली नहीं है, वह लक्ष्मी ही नहीं है। और जो विद्या भी भगवान विष्णु में भक्ति उत्पन्न करने वाली नहीं है, वह विद्या ही नहीं है। और जो पुत्र पंडितों के समूह में आगे रहने वाला श्रेष्ठ नहीं है तो वह पुत्र ही नहीं है। तात्पर्य यही कि वास्तविक धन वही है जो परोपकार में प्रयुक्त होता है, विद्या वही है जिससे आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त होता है, और पुत्र वही है जो विद्वान होता है। तो धन परोपकार के लिए, विद्या ज्ञान के लिए, और पुत्र विद्वान बनाने के लिए होता है। अगर पुत्र विद्वान नहीं है और जो लक्ष्मी है वो परोपकार के लिए नहीं है और विद्या है जो भक्ति उत्पन्न नहीं करती है, तो ये सब निरर्थक है, तीनों चीजें निरर्थक है। अब चलते हैं बच्चों हमारा यहाँ पर लास्ट वाला पैराग्राफ। तो लास्ट वाला पैराग्राफ क्या है, सूक्ति नंबर नाइन, और यहाँ पर लिखा हुआ है के। देखिए बहुत ही अच्छी सूक्ति है कि केयूरा न विभूषंती। केयूरा का मतलब क्या होता है, बाजूबंद। क्या होता है, बाजूबंद। विभूषंती विभूषित होते हैं, शोभा देते हैं, शोभा देते हैं। पुरुषम हारण चंद्रोज्ज्वला, और हार पुरुषम यानी कि व्यक्ति के, मानव के का जो हार है नहीं, चंद्र उज्ज्वला के समान, चंद्र की उज्ज्वला के समान, चांदनी के समान या चमकता हुआ। न स्नानम न विलेपनम, न नहाने से, न विलोप विलेप से यानी कि उबटन से, विलेपनम का मतलब होता है उबटन। न कुसुमम न फूल से, न अलंकृता मूर्धजा के नहीं अलंकृत शोभित होते हैं मूर्धजा यानी कि मूर्ख लोग। वाणी क्या कि वाणी ही एक, वाणी ही एक अलंकरोति, अलंकरोति यानी सुशोभित होती है, सुशोभित होती है। पुरुषम या संस्कृता धारिते कि जो पुरुष, जो पुरुष संस्कृति को, संस्कृति को धारण करता है। क्षीयन्ते खलु नष्ट हो जाते हैं, क्षीयन्ते का मतलब नष्ट हो जाते हैं, खलु यानी दुष्ट। भूषणानि आभूषण, आभूषणम। सततम लगातार। वाग्भूषणम वाणी ही, वाणी भूषण।
देखिए वापस बोलते हैं, क्या है ये कि न केयूरा न केयूरा न विभूषंती पुरुषम हारा न चंद्रोज्जला, कि कोई मनुष्य है उस पुरुष के हाथों में जो बाजूबंद है वो शोभा नहीं देते हैं, न गले में चमकता हुआ जो हार है वो शोभित हो रहा है, न नहाने से उसकी शोभा बढ़ती है, न उपटन लगाने से, न फूलों के जो आभूषण है वो धारण करने से उसकी शोभा बढ़ती है। अगर कोई व्यक्ति ऐसा सोचता है कि मेरे बाजूबंद पहनने से मैं सुंदर लगता हूँ, या गले में अच्छा चमकता हुआ हार पहनने से मैं सुंदर लगता हूँ, या वो सोचता हो कि मैं नहाने से और उपटन लगाने से मैं सुंदर लगता हूँ, या फिर फूलों के आभूषण पहनने से मैं सुंदर लगता हूँ, तो वह व्यक्ति मूर्ख की श्रेणी में आता है। किसकी श्रेणी में? मूर्धजा, जो मूर्ख की श्रेणी में आता है। वाणिक्य समालंकरोति पुरुषम वा संस्कृता धारिते, कि जो सज्जन व्यक्ति होते हैं, जो संस्कृति को धारण करे हुए लोग होते हैं, वही जानते हैं कि वाणी ही एकमात्र ऐसा आभूषण है जो आपके अंदर संस्कार को धारण किए हुए रहता है। शीयन्ते खलु भूषणानि सतत वाग्भूषणम, कि जो वाग्भूषण है, आपका वाणी नामक एक आभूषण है, उसके सामने जितने भी आभूषण है वो सारे के सारे नष्ट हो जाते हैं और सारे के सारे कुछ भी नहीं है अगर आपकी वाणी अच्छी है। उसके लिए एक उदाहरण दूंगी, जब आपको समझ में आएगा, ये श्लोक ऐसे समझ में नहीं आएगा कि कोई बहुत ही आ, पैसे आ, बहुत ही अमीर घराने का कोई व्यक्ति है, एक महिला है और उसने बहुत अच्छे से बहुत सारे गहने पहन रखे हैं, सब पहन रखा है, सिर में पहन रखा है, गले में पहन रखा है, हाथों में पहन रखा है, कमर पे पहन रखा है, पैरों पे पहन रखा है और सुंदर लग रही है, सही में बहुत अच्छी लग रही है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है। अब क्या हो रहा है कि अचानक जब वो आई, बहुत सारे लोग जब बैठे थे सभा में और वहाँ आई, आकर और जैसे ही बोलने लगी और तू तड़ाके से बातें करने लग गई, या फिर अपशब्द बोलने लग गई, गाली गलौज करने लग गई है, या फिर बहुत सारे मतलब अब्यूज यूज करने लग गई है, बहुत गलत तरीके से वो बोल रही है, तो क्या उसका इस तरह से ये आभूषण धारण करना सार्थक हुआ? बिल्कुल नहीं हुआ। इसके विपरीत एक गरीब परिवार की जो महिला थी, एक गरीब परिवार का जो व्यक्ति था कोई भी, और फटे हाल जैसे आ, सिर्फ उसके सादगी से कपड़े पहन रखे हैं और वो हाथ जोड़ के विनम्रता से अब जब अच्छे शब्दों, मधुर शब्दों के साथ अपने वचन बोलता है, तो उसकी वाणी में जो सार और रस निकल कर आता है वो एक सुशोभित अलंकृत करी हुई नारी के अंदर से नहीं आता है। इसके लिए एक श्लोक और है कि काक आ, आ, काका कृष्ण पिका कृष्ण को भेद पिका काकयो वसंत काले, कि कौआ भी काला है कोयल भी काली है, इन दोनों में क्या भेद है? दोनों एक जैसे दिख रहे हैं कि दोनों काले हैं, दोनों एक जैसे दिख रहे हैं, लेकिन जब वसंत ऋतु आने पर कोयल कुहू कुहू कूंजती है तब पता चलता है कि कोयल कौन है और कौआ कौन है। तो वाणी ही एक ऐसा अलंकार होता है हमारे अंदर कि आप अच्छे मधुर वचन बोल रहे हो तो आप सबके प्रिय हो सकते हो, सबके सम्मान के योग्य हो सकते हो। ठीक है, वही बात यहाँ पर बताई गई है। अब देखिए ये सारे हमारे शब्दार्थ हो गए हैं। अब यहाँ करते हैं, इससे पहले यहाँ प्रसंग लिखेंगे, प्रसंग छूट गया है यहाँ पर।
कि प्रस्तुत श्लोक में श्लोक में, प्रस्तुत श्लोक में एकमात्र वाणी को ही आभूषण की संज्ञा दी है। ठीक है, अब इसकी व्याख्या करते हैं कि पुरुष को सुवर्ण बनने के बने, सुवर्ण यानी कि सोने के सोने के बाजूबंद सुशोभित नहीं करते हैं किसी भी पुरुष को, किसी भी व्यक्ति। पुरुष यहाँ पर किसी मेल पर्सन के लिए नहीं आया है या दोनों के लिए कहा जाता है, मेल एंड फीमेल दोनों के लिए कहा जाता है। एक व्यक्ति को, पुरुष कौन होता है, एक व्यक्ति होता है। कि पुरुष को सुवर्ण के बने आभूषण जो बाजूबंद है वो सुशोभित नहीं करते हैं, चंद्रमा के समान उज्जवल हार शोभित नहीं करते हैं, स्नान चंदन आदि का लेप फूल सुसज्जित बाल पुरुष को शोभित नहीं करते हैं। एकमात्र वाणी जो अध्ययन आदि द्वारा संस्कार करके धारण की गई है पुरुष को सुशोभित करती है। अन्य आभूषण तो निश्चित ही नष्ट हो जाते हैं, लेकिन वाणी रूपी जो आभूषण है वो सदा रहने वाला है, सदा चलने वाला है। तात्पर्य यही कि वाणी रूपी आभूषण ही सच्चा आभूषण है जो कभी भी नष्ट नहीं होता है। ठीक है, तो ये हमारी नौ सूक्तियां यहाँ पर हो चुकी है। एक तरह से पूरा जो चैप्टर है वो यहाँ हो गया है। आगे की अब देखिए यहाँ पर जो हम करने वाले हैं वो है केवल एक एक सूक्ति, और सूक्ति का अर्थ भी बोला है इसमें और व्याख्या भी बोली है। यहाँ हम अन्वय आदि नहीं करेंगे, सिर्फ सूक्ति का अर्थ है, क्योंकि एग्जाम में कई बार ऐसे डायरेक्टली पूछ लिया जाता है, आपको पूरे का अर्थ बताना है। आप कहेंगे कि मैम पूरी लाइन तो लिखी नहीं है, हम पूरे का अर्थ कैसे बताएं, लेकिन एक पंक्ति ही लिखी है, लेकिन आपको पूरे का अर्थ बताना है। ठीक है, देखिए कि भाषासु काव्यम मधुरम तस्मादपि सुभाषितम, जो हमारा प्रसंग था वो ऐसा का ऐसा आएगा कि प्रस्तुत सूक्ति में सुभाषित के महत्व को बताया गया है और अर्थ भाषा में काव्य मधुर है तथा उसमें भी अधिक सुभाषित है। अर्थ यहाँ से आएगा हमारा सुभाषित कि संस्कृत में भाषा में काव्य मधुर है और मधुर में भी उसमें भी जो सुभाषित है, अच्छी बातें हैं, वो ज्यादा मधुर है। व्याख्या है कि भाषाओं में संस्कृत भाषा सबसे दिव्य मुख्य मधुर है, इसमें भी अधिक मधुर इस भाषा के काव्य है, काव्यों में भी अधिक मधुर इस भाषा के सुभाषित है। सुभाषित से आशय ऐसी उक्ति या कथन होता है जो बहुत ही अच्छी हो और इसे सूक्ति भी कहते हैं। सूक्तियां प्रत्येक देश और प्रत्येक काल में प्रत्येक मनुष्य के लिए समान रूप से उपयोगी होती है। ठीक है, ऐसे सूक्तियों का आपको अर्थ लिखना है। जिस प्रकार सुंदर वचन बोलने से वक्ता और श्रोता दोनों का ही हित होता है, उसी प्रकार वाक काव्यों में भी निहित सूक्तियां आनंददायिनी होती है। आनंददायिनी होने के साथ साथ जीवन में नैतिकता का समावेश भी कराती है तथा अमृत तत्व की प्राप्ति में प्रेरणा प्रदान करती है। यही कारण है कि संस्कृत भाषा में सूक्ति को सर्वोपरि सर्वोपरि मान्यता प्रदान की गई है कि सूक्तियां सही में संस्कृत भाषा में सर्वोपरि रखी जाती है। सूक्तियों से ही एक मनुष्य के जीवन का निर्धारण होता है, वह को कैसा व्यक्ति है उसका निर्धारण होता है, उसको जीवन में क्या-क्या करना चाहिए उसका निर्धारण होता है।
आगे चलते बच्चों, अगली सूक्ति है पृथ्व्याम त्रीणि रत्नानि जलम अन्न सुभाषितम मूढ़म पाषाण खंडेषु रत्न संज्ञा विधेयते, कि जो सज्जन व्यक्ति होते हैं वही जानते हैं कि पृथ्वी पर तीन ही रत्न हैं, जल, अन्न और सुभाषित। अच्छी बात है। जो मूर्ख लोग होते हैं वो ही इन पत्थर के टुकड़ों को रत्न संज्ञा समझते हैं। ये आप लिख लेंगे। उसके बाद ये पूरी व्याख्या आ जाएगी कि मानव ही नहीं पशु भी अन्न, जल और सुंदर वाणी के महत्व की भली प्रकार से पहचानते हैं। अन्न से भूख शांत होती है, जल से प्यास बुझती है और सुंदर वचनों से मन को संतोष मिलता है। बिना अन्न और जल के तो जीवधारियों का जीवन जीवित रहना कठिन ही नहीं वरन असंभव ही है, इसलिए इन्हें सच्चे रत्न कहा गया है। सांसारिक मनुष्य अपनी अल्पज्ञता के कारण सभी प्रकार के धन संग्रह की प्रवृत्ति में लगा रहता है। वह हीरे, रत्न, जवाहरात, मणियों का संचय करके धनी एवं वैभवशाली तो बन जाता है, वह इन्हें ही अमूल्य और महत्वपूर्ण मानता है, परंतु वास्तविकता कुछ और ही है। ये तो पत्थर के टुकड़े मात्र है, वास्तव में जल, अन्न और सुवाणी ही सच्चे रत्न है। ठीक है, आगे देखिए बच्चों कि काव्य शास्त्र विनोदेन कालो गच्छति धीमताम, आता है सभी को, बहुत अच्छे से आता है। क्या करना है, प्रसंग लिखना है आपको और फिर बताना है, ये हमारा अर्थ हो गया है। और यहाँ से बताना है कि बुद्धिमानों का समय काव्य शास्त्र के पठन पाठन में बीत जाता है। अब व्याख्या करनी है कि विद्वान और सज्जन अपने समय को शास्त्रों और काव्यों का अध्ययन करने में लगाते हैं। वे यदि अपना मनोरंजन भी करते हैं तो इसी प्रकार के अच्छे कार्यों से करते हैं और सदैव लोकोपकार की बात सोचते हैं, क्योंकि वे समय के महत्व को जानते हैं और वे समझते हैं कि आयुष क्षण एको अपि न लक्ष्यम स्वर्ण कोटि के सच्चे न अर्थे नीत का नु हानिस्तरी अतोधिका, अर्थात आयुष का आयुष का एक भी क्षण सोने के करोड़ों मुद्राओं के द्वारा नहीं खरीदा जा सकता। यदि इसे व्यर्थ बिता दिया जाए तो हमारा जीवन ही व्यर्थ हो जाता है। आगे देखिए, व्यसनिंच मूर्खानाम निद्राया कलहेन वा, कि जो मूर्ख लोग होते हैं उनका निंदा करने में, सोने में और लड़ाई करने में समय बीतता है। तो जो सज्जन लोग होते हैं अपना समय किसमें बिताते हैं, किसमें बिताते हैं अपना समय, अपना समय अच्छी बातों में, काव्य शास्त्रों को करने में बिताते हैं। अब इन दोनों का अलग अलग अर्थ हो गया है। हमें काव्य शास्त्र विनोदेन गच्छ धीमत गच्छते धीमताम, कि बुद्धिमानों का समय कैसे बीतता है ये तो देख लिया है। अब हम देखते हैं मूर्ख लोगों का कैसे बीतता है। तो प्रस्तुत पंक्ति में मूर्ख लोगों के समय व्यतीत करने के विषय में बताया है। मूर्ख का समय बुरी आदतों, निद्रा व झगड़े में बीतता है। व्याख्या है कि मूर्ख लोग अपना समय सदैव ही व्यर्थ के कार्यों में बिताते हैं। समय बिताने के लिए वे जुआ, शराब आदि व्यसन में लगे रहते हैं और स्वयं को नरक में धकेलते हैं। कुछ लोग अपना समय सोकर बिता देते हैं और कुछ लड़ाई झगड़े में अपना समय भी लगाकर दूसरों को पीड़ा पहुंचाते हैं। इनके किसी भी कार्य से किसी को कोई लाभ अथवा सुख नहीं मिलता है, क्योंकि परोपकार करना इनको आता ही नहीं, इन्हें तो दूसरों को पीड़ा पहुंचाने में ही सुख की प्राप्ति होती है। तो ये आपको इस पंक्ति का अर्थ आपको व्याख्या के साथ में लिखना है। अर्थ आप लिखे ना लिखे आपकी मर्जी है, लेकिन व्याख्या आपको पूरी करनी है। ठीक है, आगे देखिए श्लोकस्तु श्लोकताम याति यत्र तिष्ठतिन साधवा, कि प्रस्तुत सूक्ति में सज्जनों की उपस्थिति का महत्व बताया है कि जहां सज्जन निवास करते हैं वहां श्लोक तो यश को प्राप्त हो जाता है। कि सज्जन अच्छी और सुंदर बातों को बढ़ावा देकर उनके संवर्धन में अपना योगदान देते हैं, इसलिए सज्जनों के मध्य विकसित श्लोक अर्थात संस्कृत कविता का छंद कवि की कीर्ति और यश को चतुर्दिक फैला देता है। कि किसी विद्वान, किसी सज्जन ने किसी कविता का निर्माण किया है तो वो जो श्लोक है वो यश प्राप्त करके और बढ़ोतरी कर लेता है, अपने सम्मान में बढ़ोतरी कर लेता है। और आशय यह है कि कविता सज्जनों के मध्य ही आनंददायक होती है तथा कवि को यश व कीर्ति प्रदान करती है। दुर्जनों के मध्य तो यह विवाद उत्पन्न कराती है तथा शोक का कारण बनती है। ठीक है, तो ये हो गया इसका तात्पर्य। आगे देखिए अब क्या लिखा है कि वसुमती पतिना नु सरस्वती के राजा के द्वारा विद्या को छीना नहीं जा सकता है, है ना, बिल्कुल नहीं छीन सकते। विद्या है ही ऐसा धन, अनोखा धन है कि जो खर्च करते जाओ, खर्च करते जाओ, खर्च करते जाओ और ये आपके दिमाग में बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। आपने जो पढ़ा अभी किसी को पढ़ा दीजिए, आपका कंठस्थ हो जाएगा। नहीं हुआ है कंठस्थ एक बार, दूसरी बार और थोड़ा सा समझ के फिर समझा दीजिए किसी को, अपने तरीके से समझा दीजिए, जैसा भी आप समझना चाहें। देखिए कौन सी ताकत है जो आपकी विद्या को नष्ट कर सकते, कर, कर सकता है। कोई चुरा नहीं सकता है, कोई बांट नहीं सकते हैं, भार लगती नहीं है बिल्कुल भी, है ना। तो मेरा तो बहुत ही पसंदीदा श्लोक है, न चोर हारे न राज हारे न भ्रातु पाची। मैं बार बार बोलती रहूंगी और बोलूंगी आगे भी, ताकि आपको पता चले कि विद्या क्या है और इसको कैसे ग्रहण करना है और कैसे इसकी बढ़ोतरी करनी है। तो बढ़ोतरी करने के लिए आपको खर्च करना होगा, है ना, खत्म नहीं होने वाली है ये। कि प्रस्तुत सूक्ति में विद्या के विषय में वर्णन किया गया है। अर्थ है कि राजा के द्वारा विद्या छीनी नहीं जा सकती, बिल्कुल कि विद्या न तो राजा के द्वारा अथवा न ही किसी बलवान शत्रु के द्वारा बलपूर्वक छीनी जा सकती है, या विद्या रूपी धन किसी के द्वारा बांटा भी नहीं जा सकता। चाहे कितने ही भाई बहन आ जाए, चाहे एक आए, चाहे दो आए, चाहे दस आए, आप बांट ही नहीं सकते हो, आप कुछ भी रजिस्टर नहीं करवा सकते हो, आप गिफ्ट नहीं दे सकते हो, कुछ नहीं कर सकते हो, आप कुछ भी नहीं कर सकते हो। आपके पास विद्या है, अगर आपका पुत्र सुपुत्र है और तो आपको आवश्यकता ही नहीं है किसी को धन इकट्ठा करने की, वो विद्या ही एकमात्र धन है। और कुपुत्र है तो आप उसके अंदर विद्या डाल ही नहीं सकते हो। विद्या को ग्रहण करना व्यक्ति के स्वयं की इच्छा पर निर्भर होता है कि जब तक उसकी उसकी स्वयं की इच्छा नहीं है, उसका खुद का सामर्थ्य नहीं है, तो वो विद्या को ग्रहण नहीं कर सकता है। अपितु ये जो जितनी भी बांटी जाए उस उसमें उतनी ही वृद्धि होती जाती है। धन तो बांटे से बढ़ता ही रहता है, धन तो बांटे जाने पर बढ़ता ही रहता है। नहीं, विद्या धन, यह धन, यह कौन सा विद्या, यह जो धन है बांटे जाने पर बढ़ता ही रहता है। प्रस्तुत सूक्ति विद्या की महत्ता को परिभाषित करती है। आगे देखिए बच्चों, अब लिखा है लक्ष्मी न या याचक दुख हारिणी, कि वो लक्ष्मी नहीं है जो याचक के दुख का निवारण नहीं करती है, वो भक्ति, वो विद्या नहीं है जो विष्णु की भक्ति को उत्पन्न नहीं करती है, और वो पुत्र ही नहीं है जो विद्वान की श्रेणी में गिना नहीं जाता है। ठीक है, उसमें यही बात बताई गई है कि लक्ष्मी की सार्थकता पर प्रकाश डाला गया है कि जो याचक के दुखों को दूर करने वाली नहीं है वह लक्ष्मी नहीं है। कि किसी भी व्यक्ति के पास लक्ष्मी अर्थात धन है और उस लक्ष्मी की सार्थकता इसी में है कि उसके द्वारा याचकों यानी मांगने वालों को दुखे, मांगने वालों के दुखों को दूर किया जाए, कि उस धन संपत्ति से परोपकार किया जाए तो वह धन संपत्ति सार्थक होती है, अन्यथा वह धन संपत्ति सार्थक नहीं होती है। आशय यह है कि धन संपन्न होने पर भी कोई व्यक्ति यदि किसी की सहायता करके उसके कष्टों को दूर नहीं करता है तो उसका धन संपन्न होना व्यर्थ है। व्यक्ति का धनी होना तभी सार्थक है जब वह याचक बनकर अपने पास आए हुए लोगों को निराश करके, निराश न करके अपने सामर्थ्य के अनुसार उनकी सहायता करे। कवि रहीम ने सामर्थ्यवान लेकिन याचक की मदद न करने वाले लोगों को मृतक के समान बताया है। और रहीमन वे नर मर चुके जे नहु जे कहूँ मांगन जाए, उनते पहले वे मुए जिन मुख निकसत नाय। कि रहीम जी कैसे कहते हैं कि वे उन लोगों को मैं मरा हुआ सा समझता हूँ जो मांग कर खाते हैं, और उनसे भी ज्यादा मरा हुआ मैं उन लोगों को समझता हूँ जिनके पास जो लोग मांगने जाते हैं और वो नहीं बोलते हैं, तो जो ना बोलते हैं उनको मैं उन मांगने वालों से भी ज्यादा मरा हुआ समझता हूँ। ठीक है, अब देखिए बच्चों, आता है यहाँ पर विद्या न अप्यच्युत, अप्यच्युत भक्तिकारिणी। कि वह विद्या सार्थक नहीं है, उस विद्या का विद्या होना सार्थक नहीं है जो भगवान विष्णु की भक्ति का कारण हो, कि भगवान विष्णु की भक्ति को उत्पन्न नहीं करने वाली हो, वो विद्या विद्या नहीं है। ठीक है, तो प्रस्तुत सूक्ति में विद्या की सार्थकता पर प्रकाश डाला गया है। जो विद्या भगवान विष्णु की भक्ति में प्रवृत्त करने वाली नहीं है वह विद्या नहीं है। वही विद्या सार्थक है जो व्यक्ति को भगवान विष्णु अर्थात ईश्वर की भक्ति में प्रवृत्त करती है। जो विद्या व्यक्ति को ईश्वर की भक्ति में से विरत करती है वह किसी भी प्रकार से विद्या कहलाने की अधिकारिणी नहीं है। ठीक है, अब चलते हैं बच्चों, यहाँ देखिए आगे और बचा हमारा, विद्या वही है जो व्यक्ति को जीवन और मरण के बंधन से मुक्त करके मोक्ष पद प्रदान करे। मोक्ष पद को भक्ति के द्वारा ही प्राप्त किया जा सकता है। व्यक्ति को भक्ति में विद्या ही अनुरक्त कर सकती है। इसलिए विद्या को प्रदान करने वाले गुरु को कबीरदास जी ने ईश्वर से भी श्रेष्ठ बताया है कि गुरु गोविंद दो खड़े काके लागो पाए, बलिहारी गुरु आपने गोविंद दियो बताए कि गुरु और भगवान दोनों खड़े थे, मैं किसके पैर लगूं, लेकिन मेरी बुद्धि ने काम कर ये बताया कि जिन्होंने आपको भगवान का रास्ता बताया है वे ही सबसे पहले बड़े हैं, तो वे जो विद्या को देने वाले गुरु है वो ज़्यादा बड़े हैं।
पुत्रो या न पंडित मंडल अग्रणी, के पुत्र वह नहीं है जो विद्वानों की श्रेणी में आगे नहीं है, आगे नहीं आता है, विद्वानों की श्रेणी में गिना नहीं जाता है, वह पुत्र पुत्र नहीं होता है। तो प्रस्तुत सूक्ति में सच्चे पुत्र की विशेषता बताई गई है। जो पुत्र विद्वानों की मंडली में अग्रणी नहीं है वह पुत्र ही नहीं है। कि सूक्तिकार का तात्पर्य कि प्रत्येक व्यक्ति पुत्र की कामना इसलिए करता है कि वह उसके कुल के नाम को चलाएगा, अर्थात अपने सत्कर्मों से अपने कुल के यश में वृद्धि करेगा और यह कार्य महान पुत्र ही कर सकता है। मूर्ख पुत्र के होने का कोई लाभ नहीं होता, क्योंकि उससे कुल के यश में वृद्धि नहीं होती है और ऐसा पुत्र होने से तो निसंतान रह जाना श्रेयस्कर है। वस्तुतः पुत्र कहलाने का अधिकारी वही है जो विद्वानों की सभा में अपनी विद्वता का लोहा मनवा कर अपने माता पिता तथा कुल के सम्मान को बढ़ाता है, वही पुत्र सार्थक होता है। ठीक है, आगे देखिए बच्चों, अब करते हैं वाणी को समलंकरोति पुरुषम या संस्कृता धार्यते। कि प्रस्तुत सूक्ति में वाणी को ही वास्तविक आभूषण बताया गया है कि मात्र वाणी ही जो शुद्ध रूप से धारण की जाती है मनुष्य को सुशोभित करती है। संसार का प्रत्येक प्राणी सांसारिक प्रवृत्तियों में उलझा रहता है और उन्हीं प्रवृत्तियों में वह भौतिक सुख का अनुभव करता है, इसलिए वह अपने आप को सजा कर रखना चाहता है और दूसरे के समक्ष स्वयं को आकर्षक सिद्ध करना चाहता है। अर्थात आत्मा की अपेक्षा वह शरीर को अधिक महत्व देता है कि मेरा शरीर सुंदर है, मैं बाहर से सुंदर लग रहा हूँ तो मैं ज़्यादा सही हूँ, भले ही उसके अंदर गुण है या अवगुण है, उससे कोई मतलब नहीं है उसको। क्षीयन्ते खलु भूषणानि सतम वात भूषणम, कि सारे जो आपके आभूषण है वो नष्ट हो जा हो सकते हैं, लेकिन आपकी वाणी नामक जो आभूषण है वो कभी भी नष्ट नहीं होगा, वो सदैव आपके पास विद्यमान रहेगा। ठीक है, प्रस्तुत सूक्ति में सुसंस्कारित वाणी को ही मनुष्य का एकमात्र आभूषण बताया है कि सभी आभूषण धीरे धीरे समाप्त हो जाते हैं, पर सच्चा आभूषण कौन सा है? वाणी ही है। इसकी व्याख्या देखिए। मनुष्य अपने सौंदर्य को बढ़ाने के लिए अनेक प्रकार के आभूषणों और सुगंधित द्रव्यों का उपयोग करता है। यह आभूषण और सुगंधित द्रव्य तो नष्ट हो जाते हैं, अतः बहुत समय तक मनुष्य के सौंदर्य को बढ़ाने में असमर्थ होते हैं। मनुष्य की संस्कारित मधुर वाणी सदा उसे आभूषित करती रहती है, क्योंकि वह सदा मनुष्य के साथ रहती है और वह कभी नष्ट नहीं होती है, और इसका प्रभाव तो मनुष्य के मरने के बाद भी बना रहता है। मनुष्य अपनी प्रभावशालीन शालीनी वाणी से ही दुष्टों और अपराधियों को भी बुराई से अच्छाई के मार्ग पर ले जाता है, अतः वाणी ही सच्चा आभूषण होती है। अब देखिए बच्चों, यहाँ आती है हमारी संस्कृत अर्थ। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि पूरा श्लोक नहीं लिखेंगे क्योंकि कितनी बार हो चुका है। पहले हमने पढ़ लिया, उसके बाद अर्थ कर लिया, फिर सूक्तियाँ भी कर लिए, तो बार बार हो गया है। तो मैंने आपको बता दिया है कि पूरे श्लोक का डॉट डॉट का मतलब क्या है, ठीक है, ये आपको देखना है। और ये कई बार आता है और ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए ये लाए गए हैं और बहुत ज़रूरी भी है आपके लिए कि पहला जो श्लोक है उसका अर्थ ये आएगा हमारा कि अस्मिन् श्लोके संस्कृत भाषाया महत्वं प्रतिपादयन् कवि कथयति कि संस्कृत भाषा सर्वासु भाषासु श्रेष्ठतमा अस्ति।
संस, सरल भाषा में, लौकिक भाषा में हमें लिखना है। इयं भाषा लौकिका मधुर गुण युक्ता च अस्ति, तस्मात् ही तस्य काव्यं मधुरम अस्ति, तस्मात् अपि रम्यं मधुरं च तस्य सुभाषितम् अस्ति, अस्मात् कारणात् इयं गीर्वाण भारी भारती कथ्यते। ठीक है, आगे देखिए दूसरी जो दूसरी जो सूक्ति है हमारी, उसका संस्कृत अर्थ आता है कि कवि कथयति भूतले जलम अन्न सुभाषितम च इति त्रीणि रत्नानि सन्ति। मूर्ख पाषाण खंडेषु रत्नस्य संज्ञा विधीयते, वस्तुतः जलम अन्न सुभाषितनं च अखिलं विश्व कल्याणार्थ भवन्ति। ये संस्कृत आप अर्थ आपके आएंगे, मैंने आपको हिंदी में बता दिया है और हिंदी से सीधा संस्कृत भाषा में इसका अनुवाद करा है, बहुत छोटा छोटा करा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो मुझे लगता है ये आप इतना याद कर सकते हैं। ठीक है, आगे देखिए काव्यशास्त्र विनोदेनन, तो ये भी पूरा ऐसा ही है, डॉट डॉट लगाया, इसका मतलब पूरी सूक्ति लिखी गई है। पूरी सूक्ति का अर्थ यहाँ है कि कवि मूर्खाणां बुद्धिमतां च समय यापनस्य अंतरं वर्णयति, यत बुद्धिमन्त जना स्वसमयं काव्यशास्त्राणां पठनेन यापयन्ति, एतत् विपरीते मूर्खा जना स्वसमयं दुराचारेण शयनेन विवादेन वा यापयन्ति। ठीक है, अब चलते हैं हमारी चौथी सूक्ति की तरफ कि श्लोकस्तु श्लोकता यत्र तिष्ठन्त असाधव, कि अस्मिन् श्लोके कवि कथयति यत्र सज्जना निवसन्ति तत्र श्लोका तु कीर्ति याति, यत्र दुर्जना निवसन्ति तत्र श्लोकस्य लकार लुप्यते, एवं श्लोक शोकं शोकं भवति, सदुपदेशः सज्जना प्रभाविता दुष्टा न इति भावः। आगे देखिए पांचवी सूक्ति, अप्राप्त कालम वचनम अमानंच अपमानंच शाश्वतम, कि अस्मिन् श्लोके कवि कथयति यत् बृहस्पति अपि असामयिक वचनम अब्रुवन बुद्धे अधोगति शाश्वत अपमानं च प्राप्नोति, अतएव असामयिकम वचनम कदापि न ब्रूयात्। कि समय के अनुसार ही हमें अपने वचन बोलने चाहिए, असमय यानी कि प्रतिकूल समय में, समय अनुकूल समय में प्रतिकूल वचन नहीं बोलने चाहिए, अन्यथा हम अपमान के भागी हो जाएंगे, हमें अपमान प्राप्त हो जाएगा। छठी सूक्ति है वाच्यम श्रद्धा समेतस्य, कि अस्मिन् श्लोके कवि कथयति श्रद्धा युक्तस्य पुरुषस्य पृच्छत सन विशेष रूपेण वक्तव्यम, कि जो श्रद्धालु व्यक्ति होता है उसे ही विशेषता प्रदान की जाती है। श्रद्धाहीनस्य पुरुषस्य पृच्छत वचनम अरण्य रुदिनम इद भव, इव भवति, कि जो अश्रद्धालु व्यक्ति है और अगर वो कोई वचन कह रहा है तो अरण्य रोदन, जंगल में रोने के समान वो अपने कथन को कह रहा है। सातवीं सूक्ति है वसुमती पतिनाम तु बुधेरपि सेविते, कि राजाओं के अस्मिन् श्लोके सरस्वत्या विशेषणा वर्णिता अस्ति। सरस्वती राजा तथा बलवान रिपुना न नेतुम शक्यते, न च भ्रातृबंधुभिः विभुक्तम शक्यते, अपि विद्वद विद्वदपि सेविते। बहुत ही छोटी छोटी पंक्तियों में लिखा है बच्चों, तो इतना तो मुझे लगता है आप याद कर सकते हो।
आठवीं सूक्ति है लक्ष्मीर्न या न स नेव स नेव स नेव कि अस्मिन् श्लोके कवि कथयति या लक्ष्मी याचक दुख हारिणी न भवति स लक्ष्मीति कथितुं न शक्यते। या विद्या विष्णु भक्ति कारिणी न भवति स अपि विद्या कथितुं न शक्यते। या पुत्र पंडित पंडित मंडल अग्रणी मंडला अग्रणी न भवति स पुत्र कथितं न शक्यते। ठीक है, आगे देखिए, केयूरा न विभूषन्ति वाग्भूषणम। ये काफी बड़ा है इसलिए इसको ये भी थोड़ा बड़ा ही दिया गया है कि अस्मिन् श्लोके वाणीम एव सर्वश्रेष्ठम भूषणम कथितम अस्ति। कर्णाभूषणानि चंद्रोपम रमणीय हारस्नान विलोपनानि पुष्पाणि विभूषा विभूषिता मूर्धजा पुरुषं न भूषयन्ति, परंतु संस्कृता वाण एव वाणी एव सा एव सा वास्तविकं भूषणम आभूषणम। अन्यानि आभूषणानि कालक्रमेण क्षीयन्ते परंतु वाग्भूषणं कदापि न क्षीयन्ते। ठीक है, आगे देखिए, वाणिक्य समलं करोति वाग्भूषणम, ये भी वही आ गया है कि अस्मिन् श्लोकाद्ये कवि कथयति अस्मिन् संसारे एका वाणी या अध्ययनेन विनयेन च संस्कृता धार्यते, सर्वोत्तम भूषणम अस्ति, सा पुरुषं विभूषयन्ति, अन्यानि भूषणानि खलु न खलु नष्टा भवति भवन्ति, वाग्भूषणम वास्तविक भूषणम अस्ति, यह कदापि न विनश्यति। कि वाणी ही एक ऐसा आभूषण है जो कभी भी जिसका विनाश नहीं होता है। ठीक है बच्चों, तो ये हमारा आज का जो चैप्टर था सूक्ति सुधा नामक, इसमें हमने इंपॉर्टेंट सूक्तियां भी कर ली है जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आती ही आती है। इस चैप्टर में से कोई ना कोई सूक्ति अवश्य आएगी, तो आपको देखनी है, या तो पूरी सूक्ति का अनुवाद आ जाएगा या फिर एक पंक्ति दी जाएगी, वो भी हमने कर लिया है कि किस किस तरीके से आता है। और संस्कृत अगर अर्थ आता है तो वो भी आपको कैसे करना है ये भी हमने देख लिया है। तो पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से कंप्लीट हो गया है। अगली क्लास में मिलते हैं नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए thank you.